देश दुनिया की बड़ी खबरों में आपका स्वागत है। मैं हूं सुमन। आज के मुख्य समाचारों में बात करेंगे विपक्षी एकता की बैठक में कांग्रेस को मिले 26 पार्टियों के समर्थन की, यूसीसी पर पूरी तरह अकेली पड़ी बीजेपी की, पांच महीने में mamata banerjee की सरकार गिरा देंगे बीजेपी के दावे की, विपक्षी एकता से डरी मोदी सरकार ने बुलाई एनडीए की बैठक की, मल्लिकार्जुन खड़गे द्वारा मोदी को दिए गए सीधे चैलेंज की। साथ ही जानेंगे कांग्रेस क्यों बोली लोकतंत्र बचाने के लिए किसी भी कीमत पर बीजेपी को सत्ता से बाहर का रास्ता दिखाना होगा। और बुलेटिन के अंत में हम बात करेंगे पाकिस्तानी महिला सीमा हैदर को एटीएस टीम ने क्यों किया गिरफ्तार। इसके साथ ही और भी कई बड़ी खबरों से आपको करवाएंगे रूबरू, लेकिन तमाम बड़ी खबरों से पहले एक नजर सुर्खियों पर। विपक्षी एकता से डरी मोदी सरकार बुलाई एनडीए की मीटिंग, कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे ने साधा निशाना, बोले मोदी जी कहते हैं विपक्ष पर अकेला भारी हूं, अब क्या हुआ। अब केदारनाथ मंदिर में मोबाइल ले जाना हुआ बैन, महिला ब्लॉगर के प्रपोजल वाले वीडियो के बाद लिया गया बड़ा फैसला, श्रद्धालुओं को भी सभ्य कपड़ों में आने को कहा गया। बेंगलुरु में आज विपक्षी दलों की बैठक में 26 पार्टियां होंगे शामिल, Lok Sabha seat sharing, uniform civil code और यूपीए के नए नाम पर होगी चर्चा। कांग्रेस बोली गेम चेंजर साबित होगी यह एकता बैठक। यमुना का जल स्तर घटा तो गंगा उफान पर, हरिद्वार में खतरे के निशान के करीब बह रही गंगा, देवप्रयाग में भी गंगा का पानी 20 मीटर बढ़ा। राजनीति में कुछ भी संभव, भाजपा केंद्रीय मंत्री शांतनु ठाकुर बोले पांच महीने से ज्यादा नहीं टिकेगी mamata banerjee की सरकार। लोकतंत्र बचाने के लिए किसी भी कीमत पर बीजेपी को सत्ता से बाहर का रास्ता दिखाना होगा, विपक्षी दलों की बैठक से पहले बोली कांग्रेस। यूपी पुलिस की हिरासत में सीमा हैदर, एटीएस केंद्रीय खुफिया एजेंसियों के साथ कोऑर्डिनेशन कर पाकिस्तान नेटवर्क की करेगी जांच, गिरफ्तारी की लटकी तलवार। लॉन्चिंग के बाद चंद्रयान थ्री को मिली बड़ी सफलता, इसरो ने बताया मिशन मून एक कदम और आगे बढ़ा, धीरे धीरे चांद के करीब जा रहा है स्पेसक्राफ्ट। सिद्धू मूसेवाले की हत्या में सामने आया पाकिस्तानी कनेक्शन, पाकिस्तान से आए थे हथियार, एनआईए की रिपोर्ट में हुआ बड़ा खुलासा। बंगाल में पंचायत चुनाव के बाद भी हिंसा जारी, 500 भाजपा समर्थकों ने छोड़ा घर, राहत शिविरों में रह रही महिलाएं। पाकिस्तान के पूर्व मंत्री फवाद खान को सीमा हैदर में दिखे फिल्म वीर जारा के शाहरुख खान, बोले खोल देने चाहिए दोनों देशों के बीच बॉर्डर। यूपी में योगी मंत्रिमंडल का होगा विस्तार, सुभासपा प्रमुख ओम प्रकाश राजभर बनाए जाएंगे कैबिनेट मंत्री, दारा सिंह चौहान को भी मिलेगी जगह। पहाड़ से लेकर मैदान तक सैलाब का सितम, यमुना के बाद अब गंगा का रौद्र रूप, यूपी के कई जिलों में बाढ़ का खतरा, मेरठ और हरिद्वार में हालात खराब। अब सीएम मोदी को कैसे एनडीए याद आया, कांग्रेस नेता जयराम रमेश बोले पटना की बैठक के बाद बौखलाई बीजेपी। प्रधानमंत्री को ऑस्ट्रेलिया के पीएम बुलाते हैं बॉस, अमेरिकी राष्ट्रपति लेना चाहते हैं ऑटोग्राफ, बोले रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह।
आज PM Modi 710 करोड़ की लागत से तैयार पोर्ट ब्लेयर एयरपोर्ट के नए टर्मिनल का करेंगे उद्घाटन। ये तो थी सुर्खियां, अब चलते हैं आज की बड़ी खबरों की ओर। भाजपा को हराने का फॉर्मूला तैयार करने के लिए विपक्ष ने अब की बार कमर कस ली है। इसके लिए कांग्रेस की अगुवाई में बेंगलुरु में 17 व 18 जुलाई को विपक्ष पार्टियों की महाबैठक चलेगी। इस बैठक में 26 राजनीतिक पार्टियों के प्रतिनिधि शामिल हो रहे हैं, जिसमें कांग्रेस नेता सोनिया गांधी, मल्लिकार्जुन खड़गे, rahul gandhi, टीएमसी की mamata banerjee, bihar CM Nitish Kumar, Tamil Nadu CM M K Stalin, Jharkhand CM Hemant Soren, Delhi CM Arvind Kejriwal के अलावा उद्धव ठाकरे और लालू यादव शामिल हो रहे हैं। इनके अलावा भी अन्य कई राजनीतिक दलों के प्रमुख और प्रतिनिधि मीटिंग में हिस्सा ले रहे हैं। विपक्षी दलों की यह दूसरी महाबैठक है। इससे पहले 23 जून को पटना में bihar सीएम नीतीश कुमार की अगुवाई में 15 दलों की महाबैठक हुई थी, जो बेनतीजा रही। लेकिन इस बार विपक्ष की रणनीति कुछ और ही है, जो मोदी सरकार भाप तक नहीं पाएगी और विपक्ष के द्वारा बीजेपी को घेरने की रणनीति बनाई जाएगी। इस बैठक में विपक्ष का सबसे बड़ा मंथन लोकसभा सीटों पर साझा उम्मीदवार उतारने को लेकर है। कोशिश की जा रही है कि अधिकतर लोकसभा सीटों पर इस फॉर्मूले को अपनाया जाए। इसके अलावा साझा रैली प्रोग्राम और अन्य बैठकों को लेकर एजेंडा बनेगा। सोमवार को इस बैठक में एनसीपी के शरद पवार ने हिस्सा नहीं लिया। हालांकि शरद पवार किन कारणों की वजह से मीटिंग में शामिल नहीं हुए, यह अभी साफ नहीं हुआ है। लेकिन आपको बता दें कि आज 18 जुलाई को पवार बैठक में शामिल होने के लिए बेटी सुप्रिया सुले के साथ बेंगलुरु पहुंचेंगे। इस बीच कांग्रेस नेता जयराम रमेश ने बयान दिया है कि आधिकारिक बैठक 18 जुलाई को होनी है। आज कर्नाटक के सीएम सभी दलों के नेताओं के लिए डिनर का आयोजन कर रहे हैं। कांग्रेस नेता केसी वेणुगोपाल ने इस मीटिंग को लेकर कहा कि आज देश में कई अहम मसले हैं, हम सत्ता के लिए नहीं बल्कि लोकतंत्र को बचाने के लिए साथ आए हैं। ये बैठक आने वाले लोकसभा चुनाव में गेम चेंजर साबित हो सकती है। विपक्ष की इस एकता को देखकर मोदी समेत पूरी भाजपा की नींद उड़ गई है। तो कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi की भी उड़ गई है नींद, जिन्हें मोदी सरनेम मानहानि मामले में गुजरात हाई कोर्ट से कोई राहत नहीं मिली है, जिसके बाद उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया है और देश को होने वाले नुकसान से अवगत करवाया है। तो देखते हैं rahul gandhi से जुड़ी ये रिपोर्ट। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi की मुश्किलें कम होने का नाम नहीं ले रही हैं, बल्कि बढ़ती ही जा रही हैं। गुजरात हाई कोर्ट ने मोदी सरनेम वाले कमेंट पर आपराधिक मानहानि मामले में rahul gandhi की सजा पर रोक लगाने से इनकार कर दिया था। कोर्ट ने यह फैसला 7 जुलाई को सुनाते हुए उनकी याचिका को भी खारिज कर दिया, जिसके बाद कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष rahul gandhi के गुजरात हाई कोर्ट के 7 जुलाई के आदेश को चुनौती देते हुए आखिरकार सुप्रीम कोर्ट का रुख कर ही लिया। उन्होंने गुजरात हाई कोर्ट के आदेश पर रोक लगाने की गुहार लगाते हुए सुप्रीम कोर्ट से कहा है कि यदि उस आदेश पर रोक नहीं लगाई गई तो देश में स्वतंत्र भाषण, स्वतंत्र विचार जैसी स्वतंत्रताओं का दम घुट जाएगा।
और लोकतांत्रिक संस्थानों को व्यवस्थित तरीके से बार बार कमजोर करेगा, जो भारत के राजनीतिक माहौल और भविष्य के लिए गंभीर रूप से हानिकारक होगा। साथ ही उन्होंने याचिका के माध्यम से कहा कि अत्यंत सम्मानपूर्वक यह दलील दी जाती है कि विवादित फैसले पर रोक लगाई जाए। अगर रोक नहीं लगाई गई तो मेरा आठ साल का करियर खत्म हो जाएगा। बता दें कि किसी राजनेता को दो साल की जेल होने पर रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपुल्स एक्ट के सेक्शन एट थ्री के तहत दो साल की सजा के दौरान चुनाव नहीं लड़ सकता है। इसके साथ ही सजा पूरी करने के बाद भी छह साल तक कोई चुनाव नहीं लड़ा जा सकता। कांग्रेस नेता rahul gandhi ने कहा कि उनके बयान के लिए उन्हें दोषी ठहराने और दोष सिद्धि पर रोक लगाने से इनकार करने की गलती तीन बार की गई है। साथ ही कहा गया कि भारत के लोकतंत्र को बचाने के लिए सुप्रीम कोर्ट को जल्द से जल्द हस्तक्षेप करना चाहिए और देश व कानून के नुकसान को रोकना चाहिए। बता दें कि rahul gandhi ने 13 अप्रैल 2019 को कर्नाटक के कोलार में एक चुनावी रैली के दौरान मोदी सरनेम को लेकर टिप्पणी की थी और कहा था कि सभी चोरों का समान उपनेम मोदी ही क्यों होता है। इसके बाद बीजेपी विधायक पूर्णेश मोदी ने rahul gandhi के खिलाफ आपराधिक मानहानि का मामला दर्ज करवाया था। दर्ज तो अपना नाम अभिषेक बच्चन करने वाले हैं लोकसभा चुनाव के लिए, जिनके बाद भाजपा की हार का निश्चित अनुमान लगाया जा सकता है। क्या है पूरी खबर, देखिए ये रिपोर्ट। 2024 लोकसभा चुनाव इस बार किसी तरह से भी आसान रहने वाले नहीं हैं। एक तरफ जहां भाजपा को पटकनी देने के लिए कांग्रेस 26 पार्टियों के साथ लगातार तालमेल बिठाने की कोशिश कर रही है, वहीं दूसरी एक समाजवादी पार्टी ने भी भाजपा को कुचलने के लिए अपने प्लानिंग पर काम करना शुरू कर दिया है। अपनी सियासत को और मजबूत करने के लिए समाजवादी पार्टी ने इस प्लानिंग में इलाहाबाद संसदीय सीट से बॉलीवुड अभिनेता अभिषेक बच्चन को उतारने की तैयारी कर रही है। अभिषेक बच्चन लोकसभा चुनाव लड़ने की अटकलों के बाद प्रदेश की राजनीति गर्म हो गई है। अगर जूनियर बच्चन मैदान में उतरते हैं तो मुकाबला बेहद रोमांचक होने वाला है। अभिषेक बच्चन की मां जया बच्चन समाजवादी पार्टी से राज्यसभा से सांसद हैं। सदन में वह सत्ता पक्ष के खिलाफ तीखे प्रहार करती हैं। वहीं उन्नीस सौ चौरासी वाला सीन फिर दोहराने की तैयारी की जा रही है। अभिषेक बच्चन के पिता सुपरस्टार अमिताभ बच्चन भी उन्नीस सौ चौरासी में राजनीति का स्वाद चख चुके हैं। उस समय अमिताभ बच्चन ने चुनावी मैदान में उतरकर राजनीति दुनिया में तहलका मचा दिया था। उन्होंने कांग्रेस के कद्दावर नेता रहे हेमावती नंदन बहुगुणा को पराजित किया था। उस समय पूरे देश में अमिताभ बच्चन की लहर चली थी और हर गली और मोहल्ले में लोग अमिताभ बच्चन की एक झलक पाने के लिए बेताब दिख रहे थे। हालांकि चुनाव जीतने के बाद बिग बी को सियासत रास नहीं आई। उन्होंने लोकसभा की सदस्यता से त्याग पत्र दे दिया। उसके बाद उन्होंने कभी मुड़कर राजनीति की ओर नहीं देखा। मुड़कर तो इस बार बरसात भी नहीं देख रही, जो रिकॉर्ड के साथ साथ लोगों को मौत की नींद भी सुला रही है।
तो देखते हैं बरसात से जुड़ी ये खास रिपोर्ट। सावन के महीने में जहां हर तरफ बरसात से खुशी का माहौल नजर आता है, वहीं दिल्ली, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड समेत सभी उत्तरी भारत में यह बारिश आफत बनकर बरस रही है। दिल्ली में चार दिन तक यमुना का वाटर लेवल घटने के बाद सोमवार को फिर से बढ़ गया है। वहीं हिमाचल के कुल्लू के कायस गांव में सोमवार सुबह बादल फट गया, जिससे एक व्यक्ति की मौत व तीन घायल हो गए। साथ ही नौ गाड़ियां पानी में बह गई। अब तक हिमाचल प्रदेश में बारिश और बाढ़ की वजह से 26 लोगों की मौत हो गई है। हिमाचल प्रदेश में बाढ़ की वजह से जिन लोगों के घर पूरी तरह से बर्बाद हो गए हैं, उन्हें मुख्यमंत्री के द्वारा एक लाख पैंतालीस हजार रूपए और जिनके घरों का कुछ हिस्सा टूट गया है उन्हें एक लाख रुपए दिए जाने की घोषणा की गई है। वहीं उत्तराखंड और यूपी के कई हिस्सों में अब गंगा नदी का जलस्तर खतरे के निशान के करीब पहुंच गया है। नदी से सटे हुए इलाकों में अलर्ट जारी किया गया है। देवप्रयाग में गंगा नदी 20 मीटर और ऋषिकेश पहुंचते पहुंचते 10 सेमी बढ़ गई है। वाराणसी और प्रयागराज में घाट डूबने लगे हैं। यूपी के 11 जिलों की 17 तहसीलों में स्थिति तीन सौ छियासी गांव बाढ़ की चपेट में है, जिससे अठहत्तर हजार लोग प्रभावित हुए हैं। प्रभावित तो लोग पाकिस्तानी महिला सीमा हैदर के आने पर भी हुए हैं, जिनको अब एटीएस टीम ने हिरासत में ले लिया है। तो एटीएस टीम ने क्यों लिया है सीमा हैदर को हिरासत में, देखिए ये रिपोर्ट। भारत के सोशल मीडिया पर सुर्खियां बटोर रही पाकिस्तानी महिला सीमा हैदर को सोमवार को आतंकवाद निरोधक दस्ता एटीएस टीम ने पूछताछ के लिए अपने हिरासत में ले लिया है। इसके अलावा एटीएस की टीम ने महिला सीमा हैदर के प्रेमी सचिन को भी अपनी हिरासत में ले लिया है। पाकिस्तान के कराची से नेपाल के रास्ते नोएडा पहुंचने वाली सीमा हैदर पर आईएसआई का एजेंट होने का शक है। अब भारत की एटीएस टीम हाईटेक तकनीक से सीमा हैदर से पूछताछ करेगी। कैसे लगे आज के ये समाचार, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए। देश और दुनिया की बड़ी खबरों के साथ अप टू डेट रहने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें।